congress वर्किंग कमेटी की बैठक में सोनिया गांधी ने लॉकडाउन के दौरान बेरोजगार होने वाले लोगों का भी मामला उठाया है। सोनिया ने कहा कि लॉकडाउन के पहले फ़ेज़ में 12 करोड़ लोगों से रोज़गार छिन गया। ये संख्या आने वाले दिनों में बढ़ने वाली है। ऐसे में इन लोगों की आर्थिक मदद के लिए सरकार को कदम उठाने चाहिए। मेरी सरकार से गुजारिश है कि लॉकडाउन में जॉब खोने वालों को साढ़े सात हज़ार रुपए की आर्थिक सहायता मिले। जब तक लॉकडाउन नहीं हटता और चीज़ें सामान्य नहीं होती, तब तक ऐसा किया जाना चाहिए। वहीं congress की वर्किंग कमेटी की मीटिंग में फिर से पीपीई किट की कमी और खराब क्वालिटी का मामला उठा।